नमस्कार, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UPSSSC PET 2021 के लिए हम जो Current Affairs की टेस्ट सीरीज चला रहे थे उसका जो टेस्ट संख्या 10 है उसको आज हम कंप्लीट करेंगे तथा यह टेस्ट सीरीज का आपका आखिरी वीडियो होगा Current Affairs का। तो टोटल हमने 10 टेस्ट सीरीज आप तक पहुंचाई हैं और प्रत्येक टेस्ट सीरीज में हमने 50 महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को डिस्कस किया था। इस तरह से हमने जो है 500 बेस्ट जो एमसीक्यूज बन सकते थे Current Affairs के उनको हमने डिस्कस कर लिया। तो इन सभी वीडियो को जो मैंने 10 टेस्ट सीरीज आप तक पहुंचाई है Current Affairs की, इन सभी वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है, पढ़ना है, क्योंकि अगर आपके एग्जाम में Current Affairs का प्रश्न पूछा जाएगा तो इस इन सभी वीडियो से बाहर नहीं पूछा जाएगा। इसके अलावा आप हमारे चैनल पे जाकर, Pariksha World पे जाकर जो है सिंपली Current Affairs की जो प्लेलिस्ट है उसको भी फॉलो कर सकते हैं। इसकी इन वीडियोस के अलावा 10 टेस्ट के वीडियो के अलावा भी मैंने और बहुत सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के वीडियो टॉपिक वाइज अपलोड किए हुए हैं, तो आप उनको भी देख सकते हैं। वे वीडियो जो है आपके पीटी की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो टोटल 10 नंबर की तैयारी जो है आपकी हमारे प्लेलिस्ट से हो जाएगी। Current Affairs की जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई हुई है पीईटी के लिए, तो आप सिंपली आप जाकर प्लेलिस्ट को फॉलो जरूर करिएगा। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान दीजिएगा, आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ बनाए गए हैं आर एस शर्मा, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। आर एस शर्मा को जो है आयुष्मान भारत का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। इसके साथ ही यह जो आयुष्मान भारत है इसको हम प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो ने 28 फरवरी को कॉलेज के छात्रों द्वारा निर्मित कौन से उपग्रह को लॉन्च किया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान दीजिएगा, कॉलेज के छात्रों द्वारा निर्मित एक उपग्रह था जिसका नाम था श्री शक्ति सैट। इस उपग्रह का नाम है श्री शक्ति सैट। इसी उपग्रह को जो है इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था 28 फरवरी को। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, श्री शक्ति सैट। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और किस राज्य ने मिशन भागीरथ के नाम से पैकेज्ड मिनरल वाटर लॉन्च किया, आपको बताना है। तो मिशन भागीरथ के नाम से जो पैकेज्ड वाटर है उसको लॉन्च किया गया था तेलंगाना की गवर्नमेंट के द्वारा। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, तेलंगाना सरकार ने मिशन भागीरथ नाम से जो है पैकेज्ड मिनरल वाटर को लॉन्च किया था हाल ही में। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, तेलंगाना। और Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor का कॉन्ट्रैक्ट जो है किस कंपनी को दिया गया है? Very very important. तो Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor जो बन रहा है इसका जो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया लार्सन एंड टुब्रो को, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, एल एंड टी यानी कि लार्सन एंड टुब्रो। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, ईयर बुक पुस्तक के लेखक कौन है? Very very important. तो ईयर बुक पुस्तक के लेखक कौन है? तो सेठ रोगन, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, सेठ रोगन। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, केंद्र सरकार भारत के 75 वर्षों की आज़ादी को चिन्हित करने के लिए कौन से महोत्सव का शुभारंभ किया, आपको बताना है।
तो केंद्र सरकार के द्वारा भारत के आज़ादी के 75 वर्षों को चिन्हित करने के लिए भारत का अमृत महोत्सव जो है मनाया, मतलब भारत के अमृत महोत्सव का जो है शुभारंभ किया गया। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, भारत का अमृत महोत्सव का जो शुभारंभ है भारत की आज़ादी के 75 वर्षों को चिन्हित करने के लिए किया गया। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, भारत का अमृत महोत्सव। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हर घर पानी हर घर सफाई मिशन का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। हर घर पानी हर घर सफाई मिशन का जो शुभारंभ है किस राज्य ने किया है? तो आप ध्यान दीजिएगा, हर घर पानी पानी हर घर सफाई मिशन का जो शुभारंभ यह किया गया है पंजाब की गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, पंजाब की गवर्नमेंट। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, अमेजन के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अमेजन के नए सीईओ बनाए गए हैं एनडी जेसी। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, अमेजन के नए सीईओ बनाए गए हैं एनडी जेसी। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, एनडी जेसी। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, अब विज्ञान भाषा, विज्ञान भारत और भाषा गौरव योजना किस राज्य की है? तो इस प्रश्न में मुझे थोड़ा सा डाउट है, तो इस प्रश्न को यहीं पे हम थोड़ा सा रोक देते हैं। इसका जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा गूगल करके कि इस प्रश्न का जो राइट आंसर है क्या होगा, विज्ञान भारत और भाषा गौरव योजना का। इसका कमेंट बॉक्स में आप जवाब दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और दिल्ली सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए कौन से अभियान की शुरुआत की है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो दिल्ली सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए कौन से अभियान की शुरुआत की है? तो स्विच दिल्ली। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, स्विच दिल्ली अभियान की शुरुआत की, की गई है दिल्ली सरकार के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, स्विच दिल्ली। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खदान कार्य सहायता दिवस कब मनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खदान कार्य सहायता दिवस मनाया गया आपका 4 अप्रैल को, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, 4 अप्रैल को। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, पाक स्ट्रेट यानी कि जो पाक जलडमरू है जो भारत को श्रीलंका से अलग करता है, भारत और श्रीलंका के मध्य स्थित है, इसको पार करने वाले दुनिया मतलब दूसरी भारतीय महिला कौन बनी है? तो पाक स्ट्रेट यानी कि पाक जलडमरू को पार करने वाली और भारत, भारत की दूसरी महिला बन गई हैं श्यामला गोली, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। जो श्यामला गोली है ये पाक स्ट्रेट को पार करने वाली भारत की दूसरी महिला बन गई हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। वहीं अगर हम पहले महिला की बात करें तो पहली महिला थी बुला चौधरी, जिनके द्वारा पाक स्ट्रेट को पार किया गया था। इसे आप याद रखिएगा, पहली महिला थी भारत की बुला चौधरी, जिनके द्वारा पाक स्ट्रेट को पार किया गया था, और हाल ही में दूसरी महिला बनी है श्यामला गोली। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और 2023 का फीफा महिला विश्व कप किन दो देशों में आयोजित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
तो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में जो है 2023 का फीफा महिला विश्व कप का आयोजन किया जाएगा। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन आपका जो है बी बिल्कुल सही है। वहीं 2022 का जो पुरुषों का फीफा विश्व कप होगा कहाँ पे होगा? तो कतर में होगा। इससे भी आप याद देखिएगा 2022 का पुरुषों का जो फीफा विश्व कप होगा यह कतर में आयोजित किया जाएगा। वहीं 2023 का फीफा महिला विश्व कप ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में आयोजित किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस 2021 का थीम आपको बताना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस सबसे पहले आप याद रखिएगा मनाया कब जाता है, तो प्रतिवर्ष 2 अप्रैल के दिन। कब? तो प्रतिवर्ष 2 अप्रैल के दिन, दिन जो है अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस को मनाया जाता है। इस वर्ष 2021 का इसका विषय था द म्यूजिक ऑफ वर्ड्स, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय बाल पुस्तक दिवस 2021 का विषय था the music of words, option D आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, what up with me पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं टिस्का चोपड़ा, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। What up with me इस पुस्तक को लिखा है टिस्का चोपड़ा ने, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास शांतिर ओग्रो सेना 2021 का आयोजन कौन सा देश कर रहा है? यानी कि किस देश में जो है शांतिर ओग्रो सेना 2021 बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया? तो इस बहुराष्ट्रीय सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया आपके बांग्लादेश में। तो आप इसे याद रखिएगा, इस एक्सरसाइज में जो है भारतीय सेना, श्रीलंकाई सेना, भूटान की सेना और बांग्लादेश की सेनाओं ने हिस्सा लिया था। तो इसे आप याद देखिएगा, बांग्लादेश में इसका आयोजन किया गया। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच के जो है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जो 2021 का ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी किया गया था, इसमें भारत का स्थान है 140वां, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। और पहले स्थान पे आपको मिलेगा इस इंडेक्स में आइसलैंड, तो इसे भी आप याद रखिएगा, आइसलैंड पहले स्थान पे और भारत का स्थान है 140वां। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, माई एन ई पी 2020 प्लेटफॉर्म जो है किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो इस प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा, यानी कि शिक्षा मंत्रालय के द्वारा। यहाँ पे एनईपी का मतलब है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, तो इसको लॉन्च किया है माई एनईपी 2020 को लॉन्च किया है शिक्षा मंत्रालय ने, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 को किसने जीता? तो हाल ही में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2021 को जीता लुइस हैमिल्टन ने, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही है, लुइस हैमिल्टन। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, डीजी नेस्ट नामक जो है मोबाइल एप्लीकेशन किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो डीजी नेस्ट नामक जो मोबाइल एप्लीकेशन इसको लॉन्च किया गया था पंजाब की गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, पंजाब। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, फ्लाई बिग और निम्नलिखित में से किस देश की नवीनतम एयरलाइन है, आपको बताना है।
तो फ्लाई बिग जो है नवीनतम एयरलाइन है भारत की, इसको लॉन्च किसने किया है इस फ्लाई बिग एयरलाइन को? तो संजय मांडविया, संजय मांडविया इसके मालिक हैं, संजय मंडाविया जो है इसके मालिक मालिक हैं तथा यह भारत की एक नवीनतम एयरलाइन है जिसका नाम है फ्लाई बिग। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और तमिलनाडु की भाषा और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने तमिलनाडु भाषा तमिलनाडु अकादमी की स्थापना की है? तो आप ध्यान दीजिएगा, तमिलनाडु की भाषा और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए और दिल्ली की जो सरकार है उसके द्वारा तमिल अकादमी की स्थापना की गई। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, दिल्ली की सरकार यानी कि दिल्ली में, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में उद्योग मंथन का जो आयोजन है किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? तो आप ध्यान दीजिएगा, जो वाणिज्य मंत्रालय है, वाणिज्य मंत्रालय का एक विभाग है D P I T, D P I I T. तो इस, यह जो है वाणिज्य मंत्रालय के अधीन कार्य करता है, तो इसी के द्वारा जो है उद्योग मंथन का आयोजन किया गया था। आप इसे याद रखिएगा, वाणिज्य मंत्रालय के अधीन जो कार्य करता है D P I I T, इसी के द्वारा जो है उद्योग मंथन मंथन का आयोजन किया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा, राइट आंसर आपको हो जाएगा उद्योग मंत्रालय। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान किस राज्य की पहल है? तो आप ध्यान दीजिएगा, यह मध्य प्रदेश की पहल है, आपकी ऑप्शन सी सही हो जाएगा, युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और बिटकॉइन को जो है निम्नलिखित में से किस देश ने वैध मुद्रा डिक्लेयर कर दिया है? तो हाल ही में बिटकॉइन को जो है वैध मुद्रा घोषित किया गया था अल सल्वाडोर के द्वारा, यानी कि अल सल्वाडोर जो देश है यह पहला देश बन गया जिसके द्वारा बिटकॉइन को वैध मुद्रा डिक्लेयर किया गया। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, नाटो शिखर सम्मेलन की इकतीसवीं औपचारिक बैठक का आयोजन कहाँ पे किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान दीजिएगा, बेल्जियम में। कहाँ? तो बेल्जियम में जो है, बेल्जियम में जो है नाटो और शिखर सम्मेलन की इकतीसवीं औपचारिक बैठक का आयोजन किया गया था। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बेल्जियम। बेल्जियम में कहाँ? तो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में। कहाँ? तो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में, जहाँ पे नाटो का हेडक्वार्टर भी, नाटो का हेडक्वार्टर भी ब्रुसेल्स में है, तो यहीं पे जो है इकतीसवीं औपचारिक बैठक का आयोजन किया गया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, कौन सा संगठन स्टेड फास्ट डिफेंडर 2021 वॉर गेम्स सैन्य अभ्यास का आयोजन कर रहा है? यानी कि किस संगठन के द्वारा दिए गए ऑप्शंस में से उसके द्वारा स्टेड फास्ट डिफेंडर 2021 वॉर गेम्स का आयोजन किया गया? तो यह संगठन है नाटो। नाटो का पूरा नाम क्या होता है? नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर मैंने आपको बताया ब्रुसेल्स में है। इसी के द्वारा इस वॉर गेम्स का आयोजन किया गया, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और जनजाति स्कूलों में डिजिटल परिवर्तन लाने के लिए जनजाति मामलों के मंत्रालय ने किसके साथ समझौता किया है? Very very important.
तो जनजातीय स्कूलों में डिजिटल परिवर्तन लाने के लिए जो जनजातीय मामलों का मंत्रालय उसने माइक्रोसॉफ्ट के साथ समझौता किया, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, माइक्रोसॉफ्ट के साथ जो है जनजातीय मामलों के मंत्रालय के द्वारा समझौता किया गया, तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान दीजिएगा जो है महाराष्ट्र चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जो है नाबार्ड के सहयोग से, आप ध्यान देखिए जो महाराष्ट्र का चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, महाराष्ट्र चैम्बर ऑफ कॉमर्स, इसने जो है नाबार्ड की सहायता से जो है पुणे में, कहाँ तो पुणे में जो है भारत के पहले कृषि निर्यात सुविधा केंद्र की स्थापना की। तो ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और भारत ने के किस पड़ोसी देश ने अपनी संसद को हाल ही में बंद भंग कर दिया था? तो हाल ही में भारत का पड़ोसी देश है नेपाल, जिसके द्वारा अपनी संसद को भंग कर दिया गया। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, नेपाल। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना किस राज्य के द्वारा हाल ही में शुरू की गई? तो आप ध्यान दीजिएगा जो मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना है इसको हाल ही में शुरू किया था राजस्थान की गवर्नमेंट ने, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, राजस्थान की गवर्नमेंट ने। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, टोकामक क्या है? तो टोकामक क्या है? तो संलयन ऊर्जा को नियंत्रित करने वाला यह एक प्रकार का यंत्र है टोकामक, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। जो टोकामक है यह संलयन ऊर्जा को नियंत्रित करने वाला एक प्रकार का यंत्र है, तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और कक्षा एक से बारह तक के छात्रों के टेक्स्ट बुक के लिए ई लाइब्रेरी शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो कक्षा एक से बारह तक के छात्रों के टेक्स्ट बुक के लिए जो है ई लाइब्रेरी शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है बिहार, यानी कि ऑप्शन आपका ए बिल्कुल सही है, बिहार। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, किस नदी पर जो है भारत के पहले नौका पुस्तकालय की शुरुआत की गई है? तो भारत का पहला जो नौका पुस्तकालय है यह बनाया गया है हुगली नदी पर, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, हुगली नदी पर जो है भारत के पहले नौका पुस्तकालय की शुरुआत की गई, तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, हुगली नदी। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, इंटरनेशनल वीमेन ऑफ करेज 2021 अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो international women of courage award 2021 से सम्मानित किया गया है कौशल्या शंकर को। इनका नाम है कौशल्या शंकर, जो है ये हैं कौन? तो ये जो है तमिलनाडु की एंटी कास्ट एक्टिविस्ट हैं। कौन है? तो ये तमिलनाडु की जो हैं anti caste anti caste activist हैं। इन्हीं के द्वारा जो है, इन्हीं को जो है हाल ही में एक्टिविस्ट हैं, इन्हीं को जो है international women of courage award 2021 से सम्मानित किया गया। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, कौशल्या शंकर ये हैं कौन? तो तमिलनाडु की एंटी कास्ट एक्टिविस्ट हैं, आप इसे ध्यान दीजिएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा का परिचालन कहाँ से कहाँ तक किया गया?
तो भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा का जो परिचालन है कहाँ से कहाँ तक किया गया? तो आप ध्यान दीजिएगा चंडीगढ़ से हिसार, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है बिल्कुल सही, चंडीगढ़ से हिसार तक जो है भारत की पहली एयर टैक्सी सेवा का परिचालन किया गया। तो ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और किस देश की लापता पनडुब्बी खोजने के लिए भारत ने डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू व्हीकल को मदद के लिए भेजा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो किस देश की पनडुब्बी हाल ही में लापता हो गई थी? तो यह पनडुब्बी थी इंडोनेशिया की। इस पनडुब्बी का क्या नाम था यह भी आप याद देखिएगा। इस पनडुब्बी का नाम था के आर आई नान गल्ला। क्या नाम था इसका? तो के आर आई नान गल्ला 402। तो इस पनडुब्बी को जो है खोजने के लिए भारत ने डीप सबमर्जेंस रेस्क्यू व्हीकल को मदद के लिए भेजा था। तो आप इसे ध्यान देखिए, इंडोनेशिया की पनडुब्बी खो गई थी। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, 2021 में टाइम्स पत्रिका द्वारा 100 प्रभावशाली कंपनियों की जो सूची जारी की गई तो उसमें किस भारतीय कंपनी को शामिल किया गया है? तो दुनिया की 100 सबसे प्रभावशाली कंपनियों की सूची में दो भारतीय कंपनियों को शामिल किया गया था, रिलायंस और बायजूस को, यानी कि ऑप्शन बी और सी आपका दोनों सही है, रिलायंस और बायजूस। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, डूम्स डे ग्लेशियर जो कि तेजी से पिघलने के कारण चर्चा में रहा, यह कहाँ स्थित है? एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, मैंने यहाँ पे रिलायंस बताया था, रिलायंस जियो यहाँ पे होगा, रिलायंस जियो की बात हो रही है यहाँ पे। और तो अगला प्रश्न हमारा, हमारा क्या है, डूम्स डे ग्लेशियर जो कि तेजी से पिघलने के कारण चर्चा में रहा, यह कहाँ पर स्थित है? तो डूम्स डे ग्लेशियर आपको मिलेगा अंटार्कटिका में, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, अंटार्कटिका में मिलेगा यह डूम्स डे ग्लेशियर जो कि हाल ही में खबरों में था, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, कलीवेली आर्द्र भूमि यानी कि जो कलीवेली वेटलैंड है उसको जो है किस राज्य ने पक्षी अभ्यारण्य बनाने की घोषणा की है? तो आप ध्यान दीजिएगा, तमिलनाडु की जो सरकार है कलीवेली आर्द्र भूमि को पक्षी अभ्यारण्य बनाएगी, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है बिल्कुल सही है, तमिलनाडु। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, शैवाल की खेती को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में समुद्री शैवाल पार्क की स्थापना की जाएगी? इसकी घोषणा जो है 2021 के बजट में की गई थी, तो आप इसे ध्यान दीजिएगा। तो शैवाल की खेती को बढ़ावा देने के लिए समुद्री शैवाल पार्क की जो स्थापना की जाएगी अगेन तमिलनाडु में, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, तमिलनाडु। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, पोलैंड ओपन 2021 में किस भारतीय पहलवान ने जो है यहाँ पे स्वर्ण पदक जीता था, आपको बताना है। तो जीता था विनेश फोगाट ने, यानी कि ऑप्शन आपका जो है सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। जो विनेश फोगाट थी इन्होंने इस पोलैंड ओपन 2021 में जो है स्वर्ण पदक जीता था, तब इसे ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सीएम राइज स्कूल योजना की शुरुआत की है? Very very important.
तो सीएम राइज योजना की जो शुरुआत की गई है मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा, यानी कि ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, हाल ही में किस देश को एफ ए टी एफ और की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है? तो हाल ही में जो है एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया अगेन पाकिस्तान को, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही है, पाकिस्तान को। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और ब्रिक्स देशों द्वारा आयोजित ग्रीन हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? तो ग्रीन हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन की जो मेजबानी है कि भारत ने, भारत की तरफ से भारत की जो ऊर्जा कंपनी है एनटीपीसी ने इसका जो है नेतृत्व किया था। इसे भी आप याद रखिएगा, भारत की जो सबसे बड़ी ऊर्जा कंपनी है एनटीपीसी लिमिटेड, इसी के द्वारा जो है इसका आयोजन किया गया था। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर आपको हो जाएगा भारत। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, किस देश में वैक्सीन पासपोर्ट जारी करने की घोषणा की है? तो वैक्सीन पासपोर्ट जारी किया था जापान ने, जापान के द्वारा जो है वैक्सीन पासपोर्ट को जारी करने की घोषणा की गई थी। तो ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है, जापान। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, और चिराग परियोजना जो है किस राज्य की परियोजना है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो चिराग परियोजना आपको मिलेगी छत्तीसगढ़ की, यानी कि ऑप्शन आपका बी बिल्कुल सही, छत्तीसगढ़ की यह परियोजना है चिराग परियोजना। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, कृषि विविधीकरण योजना 2021 को किस राज्य ने शुरू किया है? तो कृषि विविधीकरण योजना 2021 को किस राज्य ने शुरू किया था? तो आप ध्यान दीजिएगा, इसको शुरू किया था गुजरात राज्य ने, यानी कि ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है, गुजरात राज्य के द्वारा कृषि विविधीकरण योजना 2021 को शुरू किया गया। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ पे हमारा है, आ, हाल ही में आपको पता होगा प्रसिद्ध व्यक्ति जो मिल्खा सिंह थे, इनका निधन हो गया था। तो आपको बताना है कि मिल्खा सिंह के बारे में जो कथन दिया गया है इसमें से कौन सा कथन सही है। तो पहला कथन क्या कह रहा है इनको, इनको जो है फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है, तो यह भी कथन बिल्कुल सही है। मिल्खा सिंह को जो है फ्लाइंग सिख की जो है उपाधि दी गई थी, तो आप इसे याद रखिएगा। उस समय जो पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति थे जो है अयूब खान, उन्हीं के द्वारा जो है फील्ड फ्लाई फ्लाइंग सिख की जो है उपाधि दी गई थी किनको, तो मिल्खा सिंह को। तो आप इसे याद रखिए किसने दी थी, भी इंपॉर्टेंट है। तो फ्लाइंग सिंह इनको कह के पुकारा था किसने, तो जो उस समय पाकिस्तान के तत्कालीन राष्ट्रपति थे अयूब खान, उन्होंने जो है फ्लाइंग सिख कहकर पुकारा था मिल्खा सिंह को। तो पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेलों खेलों में जो है इनको स्वर्ण पदक दिया गया था, यह भी कथन बिल्कुल सही है। इसके बाद उन्नीस सौ उनसठ में जो है इनको जो है मिल्खा सिंह को पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था, तो यह भी कथन आपका बिल्कुल सही है। कि तीनों कथन जो दिए गए मिल्खा सिंह के बारे में यह सभी सही हैं, तो उपयुक्त सभी राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न हमारा है लास्ट जो भी है, और विजडन और leading cricketer in the world के रूप में लगातार दूसरी बार किसे चुना गया है?
तो Wisden leading cricketer in the world के रूप में लगातार दूसरी बार चुना गया है इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को, यानी कि ऑप्शन आपका सी ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। बेन स्टोक्स को जो है Wisden leading cricketer in the world दो हज़ार मतलब इन द वर्ल्ड में लगातार दूसरी बार चुना गया। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, बेन स्टोक्स, ऑप्शन आपका डी बिल्कुल सही है। तो इस तरह से जो है आज हमारे जो टेस्ट संख्या थी हमारे दसवीं, उसको हमने कंप्लीट कर लिया। आई होप यह जो टेस्ट सीरीज थी आपको पसंद आई होगी और आपको जरूर फायदा पहुंचाएगी आपके पीटी के एग्जाम के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.